यह सरकार, माहौल जबरदस्त शानदार। सरकार सीए इंटरमीडिएट, सीएस और सीए में इंटरमीडिएट। सरकार अगला चैप्टर, अगले टॉपिक की तरफ बढ़ रहे हैं हम। सर ये जो फास्ट ट्रैक बैच है, आई होप आपको समझ में आ रहा है। आई होप अब तक जो चैप्टर हमने पढ़े हैं वो आपने आपके एंड पे कंप्लीट कर लिए हैं, माहौल भी बन रहा है आपके एंड पे। आइए सर इस माहौल को कंटिन्यू करते हैं और लिखा है क्या मैंने, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। आइए sir chapter number 12, payment of tax. Sir payment of tax, interest, penalty and other amount, section number 49। इस चैप्टर के अंदर तीन, अ, पॉइंट आता है सर, तीन तरह के रजिस्टर, तीन तरह के लेजर है sir, electronic cash ledger, electronic credit ledger और इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर बच्चों, ठीक है। तो सर सिंपल से, अ, ये चैप्टर है सर, कोई तकलीफ वाली बात नहीं, बहुत इजी है। देखना ध्यान से क्या लिखा है। सबसे पहला सर इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के रिगार्डिंग लिखा है क्या sir, what are the mode of deposit in cash ledger. आपको पता है अगर असेसी चाहे तो ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकता है, विच इज मोर कन्वीनियंट, बहुत इजी होता है, फास्ट होता है। एंड सर गवर्नमेंट ने इसके लिए कोई लिमिट भी फिक्स नहीं करी हुई है। Government want to demotivate offline payment, इसलिए वहां पे कुछ लिमिट भी रखी। बात करते हैं 2 मिनट सर। ऑनलाइन मेथड क्या क्या है सर पेमेंट करने के? आप आईएमपीएस कर सकते हो, यूपीआई कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो और इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो आप। क्लियर सर? अगर आपको ऑफलाइन पेमेंट करना है तो सर एनईएफटी और आरटीजीएस कर सकते हो विदाउट एनी लिमिट। पर सर आपको बैंक जाके पेमेंट जमा कराना है GST का, तो सर आप ओवर द काउंटर मैक्सिमम 10,000 रुपए ही पर चालान पर टैक्स पीरियड आप जमा करा सकते हो, इससे ज्यादा नहीं जमा करा पाएंगे। इसलिए government want to promote the online payment. और सर आप इलेक्ट्रॉनिकली जमा कराइए, कोई लिमिट नहीं है वहां पे बेटा। और मैं और वैसे बताता हूं, लगभग लगभग सारे लोग ऑनलाइन ही पेमेंट करते हैं बच्चा, ठीक है सर। अब सर जब टैक्स पेमेंट होता है तो आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के अंदर major head wise, minor head wise columns बने होते हैं और आपको respective major head wise, minor head wise tax deposit करना पड़ता है। अच्छा, मेजर हेड क्या होता है बेटा? सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी, यूटीजीएसटी और GST compensation cess. Minor head में, इन सारे हेड में माइनर हेड क्या होंगे? Tax, interest, penalty, late fee, other dues. तो सर आपको प्रॉपरली जब कैश लेजर में अमाउंट डिपॉजिट करना होता है, आपको प्रीपेमेंट करना पड़ता है। जैसे आपका ई वॉलेट होता है वैसे ये इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर होता है। यहाँ अगर अमाउंट आपको डिपॉजिट करना है तो क्या करना होगा सर आपको? सर आपको चालान फिल करना होगा और ये चालान इलेक्ट्रॉनिकली फिल होता है, मैनुअल चालान नहीं होते हैं, फिजिकल चालान नहीं होते हैं। क्लियर? एंड सर ऑनलाइन जो चालान आप जनरेट करते हो ये सिंगल चालान होता है, इसमें सारे major head wise, minor head wise column होते हैं। इसको आप फिल करिए, उसके बाद चालान जनरेट हो जाएगा। चालान जनरेट होने के बाद सर ये चालान 15 दिन के लिए वैलिड रहता है साहब, मतलब आपको 15 दिन का टाइम दिया जाएगा चालान फिल करने के बाद पेमेंट करने के लिए सर।
मान लो पेमेंट करते वक्त आप बैंक का आईडी पासवर्ड भूल गए तो कोई बात नहीं, आपने जो चालान बनाया वो पंद्रह दिन तक सेव रहेगा, नया चालान बनाने की जरूरत नहीं है, और उस चालान को आप यूज करके पंद्रह दिन में कभी भी पेमेंट कर सकते हो, और पेमेंट जो आपने किया है वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में डिपॉजिट हो जाएगा। क्लियर सर? जो डिपॉजिट करोगे आप, आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में अमाउंट रिफ्लेक्ट भी करेगा। ओके सर, चालान, चालान सीआईएन क्या होता है बेटा? चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर। हर चालान का एक नंबर दिया जाता है जिसको बोलते हैं CIN number, challan identification number. It is generated by banks indicating that payment has been realised and credited to the appropriate government account against the generated challan. मतलब चालान जनरेट हो गया है और ये पैसा आपके अकाउंट में, गवर्नमेंट के अकाउंट में पैसा चला गया है बेटा। हाँ है ना भाई? सीआईएन नंबर का मतलब ये होता है, सीआईएन नंबर मिल गया मतलब पैसा आपकी तरफ से कट गया है और बैंक गवर्नमेंट के अकाउंट में चला गया सर। और जो अमाउंट गया है वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में गया है बच्चा, पेमेंट ऑफ टैक्स नहीं हुआ। पेमेंट ऑफ टैक्स कब मानेंगे? जब आप रिटर्न सबमिट करते हो और लायबिलिटी आपकी पे करते हो, ऑफसेट करते हो, तब जाके मानते हैं टैक्स पेमेंट हुआ। जो अमाउंट आप जमा करा रहे हो वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जा रहा है, it doesn't mean कि पेमेंट ऑफ टैक्स हो गया है। The amount reflected in cash ledger may be used for making payment towards tax, interest, penalty, fee, any other amount payable under the relevant head. ठीक है, in the ledger information is kept minor head wise for each major head, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं दो मिनट पहले। अब सर एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, आईजीएसटी का आईटीसी, सीजीएसटी हो, एसजीएसटी, उनके लिए यूज कर सकते हैं। <coughs> हमने बात पढ़ी भी सर, से वाइस वर्सा आल्सो, पर ये आईटीसी नहीं है, ये कैश लेजर है। यहां पर आईजीएसटी के कैश लेजर के किसी माइनर हेड में कोई फंड पड़ा है तो वो आईजीएसटी के ही दूसरे माइनर हेड में भी काम नहीं आ सकता बच्चा। क्लियर? दूसरा मेजर हेड तो छोड़ दीजिए बेटा। इसलिए इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के किसी भी मेजर हेड के किसी भी माइनर हेड में अगर कोई फंड्स है डिपॉजिट किए हुए तो वो उसी मेजर हेड के उसी माइनर हेड को पे, की लायबिलिटी को पे करने में काम आएंगे, किसी और मेजर हेड या किसी और माइनर हेड की लायबिलिटी को पे करने में काम नहीं आएंगे। क्लियर? पर आप चाहे तो एक बार फंड ट्रांसफर कर सकते हो। मतलब मान लो आपके सीजीएसटी के कैश में, ये सीजीएसटी है, उसके टैक्स में कोई बैलेंस पड़ा है मान लो, या चलो अपने तो ये एग्जांपल ले लो, सी आईजीएसटी के इंटरेस्ट वाले माइनर हेड में ये हो गया आपके क्या मेजर हेड्स। क्लियर? ये हो गया आपके क्या minor heads. Okay sir, IGST के इंटरेस्ट वाले माइनर हेड में कोई फंड पड़ा है और मान लो आपकी लायबिलिटी आती है CGST के टैक्स की या CGST के इंटरेस्ट की, तो आप यूज नहीं कर सकते। एक बार आप फंड ट्रांसफर करिए, उसके बाद आप इस अमाउंट को यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर एक बात और ध्यान रखना, अगर आपका डिस्टिंक्ट पर्सन है कोई सेम पैन नंबर है दूसरा रजिस्ट्रेशन नंबर, उसको भी आप आईजीएसटी और CGST अकाउंट में फंड ट्रांसफर कर सकते हो कैश लेजर में बेटा। पर हाँ, अगर खुद की लायबिलिटी कुछ पेंडिंग है तो आप अपने डिस्टिंक्ट पर्सन को फंड ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। सर ये यहाँ पे पॉइंट कवर है सर, हाँ है ना भाई, इसको एक बार रीड कर लीजिए सर, मैं पढ़ा चुका हूं पूरा बेटा आपको। Transfer of funds between major and minor head is permissible. The amount from one major head और minor head can be transfer to another major head और minor head. The amount from one minor head can also be transferred to another minor head under the same major head.
क्लियर? सेम मेजर हेड के दो माइनर हेड के लिए फंड आपस में ट्रांसफर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। इनफैक्ट दूसरे फंड दूसरे मेजर हेड में भी ट्रांसफर कर सकते हो सर। ये लिखा देखो, the amount from <coughs> sorry one major head can also be transfer to another major head. फिर further the amount from one minor head of a major head can also be transferred from transfer to any other minor head of any other major head. जैसे ये आईजीएसटी के इंटरेस्ट वाले माइनर हेड में फंड पड़ा है बेटा, यहां से आपको सीजीएसटी के माइनर हेड में फंड ट्रांसफर करना है, यहां ट्रांसफर करना है, यहां करना है, आप कर सकते हो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। Clear sir? Amount can be transferred, amount can be transferred from one head only if the balance in that head is available at the time of transfer. Obviously खुद के अकाउंट में फंड नहीं है, दूसरे में क्या ट्रांसफर करेगा बच्चा। एंड लास्ट, आप चाहे तो डिस्टिंक्ट पर्सन को भी फंड ट्रांसफर कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सीजीएसटी और आईजीएसटी वाले हेड में बेटा। ओके डन। पर हाँ, खुद की लायबिलिटी पेंडिंग है तो दूसरे को आप फंड ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे, सिंपल सी बात सर। आइए मालिक, ट्रांसफर ऑफ सर्टेन अकाउंट्स, जैसा मैं आपको बता चुका हूं, inter government account fund transfer. Sir जैसा मैंने लेक्चर नंबर वन जब पढ़ाया होगा आपको कॉन्सेप्चुअली, तब मैंने तुम्हें समझाया था कि CGST is the revenue of central government, SGST is the revenue of state government. Sir अगर आपने सीजीएसटी के अकाउंट से कोई फंड ट्रांसफर किया है एसजीएसटी के अकाउंट में कैश लेजर से, तो सीजीएसटी मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगा, उतना फंड अपने अकाउंट से निकालेगा और उतना पैसा उस रेस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट को फंड ट्रांसफर करेगा। सेम वे स्टेट गवर्नमेंट के एसजीएसटी अकाउंट से अगर आपने कैश लेजर से फंड ट्रांसफर करके आईजीएसटी में डाला या सीजीएसटी में डाला या किसी और फंड में डाला, तो वो रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट क्या करेगी, अपना इंटर अकाउंट सेटलमेंट करेगी, एक्चुअली फंड ट्रांसफर करेगी गवर्नमेंट उस रेस्पेक्टिव अकाउंट में, सो दैट रेवेन्यूज दूसरे गवर्नमेंट को मिल पाए। क्लियर? कोई खास बात नहीं, जो ऑलरेडी आपको आता है। आइए बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर, ये पूरा टॉपिक, ये पूरा का पूरा हूबहू टॉपिक हम आईटीसी चैप्टर जो था हमारा चैप्टर नंबर फाइव, उसमें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यहाँ रिपीट किया हुआ आपको पता है बेटा, पर फिर भी तुम्हें बताता हूँ। Order of utilisation of ITC for payment of any liability. Sir ध्यान दीजिएगा, आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने के लिए पहले आईजीएसटी का आईटीसी काम आएगा, फिर सीजीएसटी का आईटीसी काम आएगा, और उसके बाद एसजीएसटी और यूटीजीएसटी का आईटीसी कैन बी यूटिलाइज्ड। ध्यान देना बेटा, आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने के लिए पहले आईजीएसटी क्रेडिट काम आएगा, फिर सी का क्रेडिट काम आएगा, फिर एसजीएसटी और यूटीजीएसटी क्रेडिट काम आएगा। ये सीक्वेंस फॉलो करना पड़ेगा। एसजीएसटी सीजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने के लिए पहले आईजीएसटी आईटीसी, क्योंकि हमेशा आईजीएसटी का आईटीसी पहले पूरा कंज्यूम करना पड़ता है, फिर सीजीएसटी का आईटीसी काम आएगा, पर एस का क्रेडिट काम नहीं आएगा। एसजीएसटी या यूटीजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने के लिए पहले आईजीएसटी का आईटीसी, सबसे पहले आईजीएसटी आईटीसी खत्म करो, फिर बैलेंस बचेगा तो सर एसजीएसटी और यूटीजीएसटी का आईटीसी काम आएगा, पर सीजीएसटी का आईटीसी कभी भी एसजीएसटी और यूटीजीएसटी में काम नहीं आता। ठीक है। और ऑर्डर ऑफ यूटिलाइजेशन आईटीसी, ये टेबल जो हमने चैप्टर नंबर फाइव में पढ़ा बेटा, कि आईजीएसटी आईटीसी सबसे पहले आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा, फिर सीजीएसटी और एसजीएसटी और UTGST in any order in any proportion पर पहले आईजीएसटी आईटीसी पूरा कंज्यूम करना है, उसके बाद ही सीजीएसटी, एसजीएसटी, यूटीजीएसटी के आईटीसी की बात आएगी। अब आईजीएसटी का आईटीसी पहले काम आएगा आईजीएसटी की लायबिलिटी के लिए, फिर सीजीएसटी और SGST in any order in any proportion. Clear? उसके बाद अब ध्यान देना बेटा, सीजीएसटी का आईटीसी पहले सीजीएसटी, पहले सीजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा, और उसके बाद आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा। पर सीजीएसटी का आईटीसी तभी यूज करना है जब आईजीएसटी का आईटीसी पूरा कंज्यूम हो गया है। ओके, सी का आईटीसी पहले सी में काम आएगा, फिर आई की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा, फिर एसजीएसटी का आईटीसी एसजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा, एंड then IGST की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा। सेम वे यूटीजीएसटी का ट्रीटमेंट वही होता है जो एसजीएसटी का होता है, मतलब यूटीजीएसटी का आईटीसी पहले यूटीजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा, फिर आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में काम आएगा, पर सीजीएसटी में कभी काम नहीं आता। ओके डन, ये रिपीट हो गया टॉपिक वापस आपका बेटा। ओके मालिक, चलिए अब एक सर्कुलर दे रखा वही पढ़ लेते हैं बेटा। Clarification in respect of utilization of amount available in electronic credit ledger and cash ledger. बेटा देखो मैं तुम्हें बताता हूं, आपको ऑलरेडी पता है, electronic credit ledger ITC can be used only for payment of tax. आपके आउटपुट टैक्स लायबिलिटी जो होगी इसको पे करने में आईटीसी काम आता है। सर ध्यान देना बेटा, penalty, interest, late payment fee, इन सबको पे करने में कभी भी आईटीसी काम नहीं आता। आईटीसी केवल टैक्स की लायबिलिटी को पे करने में काम आता है। पर कैश लेजर के रेस्पेक्टिव माइनर हेड का फंड जो है वो उस रेस्पेक्टिव लायबिलिटी को पे करने में काम आ जाएगा। मतलब सीजीएसटी हो, एसजीएसटी हो, ये सब कुछ टैक्स पे कर सकते हो through cash ledger. Sir tax हो, इंटरेस्ट हो, पेनल्टी हो, जो भी हो, सब पे कर सकते हो आप थ्रू कैश लेजर बेटा। पर क्रेडिट लेजर केवल टैक्स को पे करने में ही काम आ सकता है। क्लियर? डन सर। अच्छा, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी को पे करने के लिए, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी को पे करने के लिए आप क्रेडिट लेजर को यूज कर सकते हो, आईटीसी यूज कर सकते हो, भले वो सेल्फ असेस्ड लायबिलिटी हो या डिपार्टमेंट ने कोई प्रोसीडिंग किया आपके अगेंस्ट, कोई केस चालू किया, उसमें पता पड़ा आपकी इतनी लायबिलिटी बनती है, पर आपके पास आईटीसी था उस टाइम पे, तो उस आईटीसी को यूज कर सकते हो उस लायबिलिटी को पे करने के लिए, कोई दिक्कत नहीं, भले डिपार्टमेंट ने कोई प्रोसीडिंग के थ्रू वो लायबिलिटी डिटरमाइन करी थी। क्लियर? पर ध्यान देना बच्चों, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी को पे करने में ही क्रेडिट काम आता है। अगर आपकी लायबिलिटी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में आती है, आपने कोई इनवर्ट सप्लाई ऐसा लिया, आपने कोई ऐसा इनवर्ट सप्लाई लिया जिसमें रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में रेसिपिएंट की लायबिलिटी है, तो that liability has to be paid in cash only, क्योंकि आपका इनवर्ट सप्लाई वो आपका आउटवर्ड सप्लाई नहीं है। तो आपको पता है ऑलरेडी कि रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी को पे करने के लिए आप हमेशा कैश लेजर को यूज कर सकते हो, क्रेडिट को यूज नहीं कर सकते रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी को पे करने के लिए। हाँ, रिवर्स चार्ज में जो टैक्स पे कर दिया है उसका बाद में आप क्रेडिट ले सकते हो, पर रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी को पे करने के लिए हमेशा कैश ही काम आता है। Credit can not be used for payment of liability under reverse charge mechanism. Clear sir? Next point आता है इसमें क्या, <clears throat> सरकार interest, penalty, fee, any other amount payable under the said act के लिए आईटीसी काम नहीं कर सकते, आप कैश लेजर को यूज कर सकते हो, क्रेडिट लेजर कभी भी काम नहीं आएगा। ठीक है, सेम वे कभी आपको रिफंड मिल गया, वैसे रिफंड आपके टॉपिक चैप्टर आपके कोर्स में नहीं आता है, पर कभी आपको रिफंड मिल गया और फिर पता पड़ा कि रिफंड गलत मिला था सर, तो वो रिफंड आपको जब पे करेंगे, उस रिफंड को पे करने के लिए कैश में ही पे करना पड़ेगा गवर्नमेंट को। भाई गवर्नमेंट ने कैश में रिफंड दिया तो आप भी कैश में वापस दोगे ना गवर्नमेंट को यार।
अगर रिफंड गलत रिफंड मिल गया आपको गवर्नमेंट को वापस पे पे करना है, that has to be paid in cash only, उसको पे करने के लिए आप क्रेडिट यूज नहीं कर सकते। देन सर हमने ऑलरेडी बात कर ली, cash ledger can be used for payment of tax, interest, penalty, fee और any other amount payable under the provisions of the GST law बेटा, ठीक है। तो टैक्स, इंटरेस्ट, पेनल्टी, फी और एनी अदर अमाउंट पे करने के लिए आप कैश लेजर यूज कर सकते हो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। ओके, पक्का माहौल डन। तो सरकार ये था आपका एक सर्कुलर छोटा सा जो, अच्छा इसमें कोई नए पॉइंट नहीं पढ़े हमने, विशेष पॉइंट नहीं थे, हमने ऑलरेडी आते थे, वो क्लेरिफाई किया इन्होंने। Next, inter government account fund transfer section number 53, जो मैं आपको ऑलरेडी चैप्टर 1 के टाइम बताया था मैंने आपको, क्या कि मालिक आईजीएसटी का आईटीसी अगर सीजीएसटी के लिए काम आया तो आईजीएसटी अकाउंट से उतना फंड ट्रांसफर करके सीजीएसटी वाला अकाउंट डालेंगे। सेम वे आईजीएसटी का आईटीसी एसजीएसटी को पे करने में काम आया तो उतना अमाउंट आईजीएसटी का अकाउंट से निकाल के सर एसजीएसटी का अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। सेम वे सर सीजीएसटी का आईटीसी अगर आईजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने में काम आया तो सीजीएसटी के अकाउंट से उतना फंड निकाल के आईजीएसटी के अकाउंट में हम ट्रांसफर करेंगे। क्लियर? ये इंटर गवर्नमेंट फंड ट्रांसफर होता है, गवर्नमेंट के लिए सेक्शन दे रखा अलग से बच्चों। ओके डन। आइए मालिक sir, electronic liability register, electronic cash ledger पढ़ा हमने, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर पढ़ा हमने, अब इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर बच्चों। सर सबसे पहली बात कि लायबिलिटी को पे करने के लिए what is the order of discharge of tax and other dues, कि लायबिलिटी पे करने के लिए व्हाट इज द सीक्वेंस। सबसे पहला, अगर प्रीसीडिंग टैक्स पीरियड का, पिछले टैक्स पीरियड का अगर आपका कोई टैक्स, इंटरेस्ट, पेनल्टी या अदर ड्यूज पेंडिंग है तो पहले वो पे करेंगे, उसके बाद करंट टैक्स पीरियड का tax liability and other dues pay करेंगे, और उसके बाद अगर कोई आपका सेक्शन नंबर 73 या 74 का कोई डिमांड था तो वो पे होगा। तो पहले प्रीवियस टैक्स पीरियड का टैक्स और अदर ड्यूज, फिर करंट टैक्स पीरियड का टैक्स एंड अदर ड्यूज, फिर सेक्शन नंबर 73 74 का कोई डिमांड है, मतलब आप पे कोई केस चला था, आप केस हार गए, उसका डिमांड आ गया तो आपको पे करना पड़ेगा, पर वो सबसे लास्ट में बेटा। ओके, अच्छा अदर ड्यूज मैंने बोला ना कि पिछले टैक्स का, पिछले टैक्स पीरियड का टैक्स एंड अदर ड्यूज, फिर करंट टैक्स पीरियड का tax and other dues, other dues मतलब यही interest, penalty, other amount payable बेटा, ये आपको भी पे करने पड़ेंगे। पहले पिछले टैक्स पीरियड के पूरे पे करो, फिर करंट टैक्स पीरियड के पूरे पे करना, उसके बाद 73 74 की डिमांड पे करना बेटा। ओके डन। आइए बच्चों, ये ई लेजर का समरी दे रखा है, electronic cash ledger, electronic credit ledger and electronic liability register बच्चों। सर इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्या आएगा? It shall reflect all deposits made in cash, TDS और TCS accepted by the tax payers. This ledger can be used for making any payment towards tax, interest, penalty, fee or any other amount on account of GST.
क्लियर सर? कोई भी लायबिलिटी उसको पे करने में काम आता है कैश लेजर बच्चों। पर क्रेडिट लेजर जो होता है इसमें केवल इनपुट टैक्स क्रेडिट होगा। जो आपने सेल्फ असेस करके रिटर्न फाइल किया था उसके में आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम किया था बेटा आईटीसी, वो उस लेजर में रिफ्लेक्ट करेगा और this credit can be use for payment of your output tax liability only. Interest penalty के लिए कभी भी क्रेडिट काम नहीं आता। फिर लायबिलिटी रजिस्टर बच्चों, सर आपकी टोटल लायबिलिटी भले वो टैक्स की हो, इंटरेस्ट की हो, पेनल्टी की हो, सबके लिए लायबिलिटी रजिस्टर में अमाउंट दिखेगा। अब इसको पे करने के लिए आप क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से टैक्स का लायबिलिटी पे करने के लिए क्रेडिट यूज करेंगे और फिर जो बैलेंस बच गया टैक्स, इंटरेस्ट, पेनल्टी सबके लिए कैश लेजर यूज करेंगे बच्चा। ठीक है, डन, कोई खास बात नहीं। आइए इस चैप्टर का बड़ा ही सुंदर पॉइंट, मस्त पॉइंट, शानदार पॉइंट और सर Exams के लिए भी अट्रैक्टिव पॉइंट पढ़ रहे हैं हम, section number 50, interest on delayed payment of tax. लग गए, क्या लग गए ओ भाई, interest. Sir interest on delayed payment of tax, section number 5050। Interest क्या होता है भाई? ब्याज, टाइम वैल्यू ऑफ मनी। अरे गवर्नमेंट को अगर आपने टैक्स लेट पे किया तो क्या होगा, फांसी? नहीं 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 सर, फांसी की सजा नहीं सर, लेट पे करने के लिए लगता है interest and rate of interest is 18% per annum. अगर मान लो मार्च मंथ की लायबिलिटी थी, 20th April is the due date, आपको पता है सर क्या, जो रिटर्न फाइल करने का ड्यू डेट होता है वही पेमेंट ऑफ टैक्स का ड्यू डेट होता है बेटा। अगर आपने उससे लेट पे किया <clears throat> तो अगले दिन से, <clears throat> जैसे 20 अप्रैल था बेटा, तो 21 अप्रैल से इंटरेस्ट चालू हो जाएगा at the rate of 18% per annum, simple interest number of days के हिसाब से on the amount of liability payable by you. Clear? 18% per annum on the amount of tax payable, भले वो पार्टली पेबल हो या फुली पेबल हो बेटा। मतलब मान लो आपने 1 लाख का लायबिलिटी था, 80,000 पे कर दिया, 20,000 बाकी रहा तो 20,000 पे interest, 18% per annum number of days के हिसाब से बच्चा। और अगर आपने कोई आईटीसी रॉन्गली अवेल किया, ध्यान से सुनना, आपने रॉन्गली आईटीसी अवेल किया पर उसको यूज करने से पहले ही रिवर्स कर दिया तो कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा क्योंकि गवर्नमेंट का कोई रेवेन्यू ब्लॉक नहीं हुआ। पर अगर आपने रॉन्ग आईटीसी अवेल करके उसको यूटिलाइज कर लिया, मतलब जिस महीने में आपने आपने आईटीसी यूटिलाइज किया उस महीने में गवर्नमेंट का रेवेन्यू आपने ब्लॉक कर दिया, उतना पेमेंट आपने गवर्नमेंट को कम किया, तो उतने पेमेंट में क्या लग जाएगा बच्चा, इंटरेस्ट। वापस रिपीट करता हूं, अगर आपने रॉन्ग आईटीसी अवेल करके यूज करने से पहले ही रिवर्स कर दिया, there is no interest liability at all. पर अगर आपने रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी को यूज कर लिया तो जिस महीने की लायबिलिटी को पे करने में आपने उस रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी को यूज किया, <coughs> उस महीने की लायबिलिटी जब आपने पे करी, मतलब जब रिटर्न फाइल किया वो दिन, या due date of filing the return of that particular month whichever is earlier, उस दिन से इंटरेस्ट चालू हो जाएगा 18% per annum on the amount of wrongly ITC, wrong ITC utilised. Clear? किस दिन तक पे करोगे? जब तक आप वो रॉन्ग आईटीसी यूटिलाइज होता वो अमाउंट जब गवर्नमेंट को पे कर दोगे तब तक का इंटरेस्ट लगेगा 18% per annum, simple interest number of days के हिसाब से बच्चों। हाँ है ना भाई, दोनों ही केस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है बेटा, 18% है। Okay, computation of period of for calculation of interest, बिलेटेड पेमेंट ऑफ टैक्स, जैसे मैंने बताया आपको 20 तारीख ड्यू डेट है, मार्च महीने की ड्यू डेट है 20 अप्रैल, तो 21 अप्रैल से इंटरेस्ट चालू हो जाएगा, जब आप पे करोगे तब तक का interest. Okay, wrongly availed ITC को यूटिलाइज किया तो उसके लिए नंबर ऑफ डेज कैसे काउंट करते हैं बच्चा, that is very interesting topic, ध्यान से सुनना बच्चों। वैसे मैंने एग्जांपल दिया आपको, पर फिर भी बता रहा हूं वापस से मैं आपको। जैसे जनवरी महीने का लायबिलिटी था, आपने जनवरी महीने में 10 लाख का आईटीसी रॉन्गली अवेल किया सर, पर वो 10 लाख का आईटीसी रॉन्गली अवेल किया, उसके अलावा कुछ और आईटीसी भी आपके पास था बच्चा। अब जुलाई महीने में जाके आपको याद आया कि मैंने जनवरी में 10 लाख का क्रेडिट गलत लिया था बेटा, पर आपने जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक आपका कभी भी आईटीसी अकाउंट का बैलेंस 10 लाख रुपए से कम नहीं गया, तो हम ये मानेंगे कि रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी आपने यूटिलाइज किया ही नहीं। मतलब जितना amount of wrongly availed ITC था उतने अमाउंट से अगर आपका आईटीसी अकाउंट का बैलेंस कम होता है तो ही हम मानेंगे कि आपका आईटीसी रॉन्गली अवेल्ड जो था वो यूज किया है, अदरवाइज हम ये मानेंगे जो आपने करेक्ट आईटीसी लिया था वो यूज हुआ है। अब सर जुलाई महीने में जब आपको पता पड़ा कि रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी था 10 लाख का और आपका कभी भी आईटीसी अकाउंट का बैलेंस 10 लाख से कम नहीं गया, आईटीसी अकाउंट में ऑलरेडी 10 लाख रुपए है, उस 10 लाख को आपने रिवर्स कर दिया, now there is no point of any interest at all. पर केस नंबर 2, दिल थाम के सुनेगा मेरे बच्चों, अगर आपने <clears throat> 10 लाख का क्रेडिट जनवरी महीने में रॉन्गली अवेल किया, जनवरी महीने में कोई लायबिलिटी नहीं दी है, जो लायबिलिटी थी वो सही आईटीसी से आपने यूज करके पे कर दिया, मतलब 10 लाख का बैलेंस अभी भी है आपके पास, पर मार्च महीने में आके आपका आईटीसी अकाउंट का बैलेंस हो गया कितना, 6 लाख रुपए। मार्च महीने का रिटर्न आपने फाइल किया कब, 18 अप्रैल को, 20 अप्रैल ड्यू डेट है, आपने 18 अप्रैल को फाइल कर दिया बेटा। अब आपके आईटीसी अकाउंट का बैलेंस कितना बच गया बेटा, 6 लाख रुपए बच गया। मतलब 10 लाख का रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी था, मार्च महीने का रिटर्न जब फाइल किया उससे पहले पहले आपके अकाउंट में मिनिमम 10 लाख रुपए तो थे ही थे, पर मार्च महीने का लायबिलिटी पे करते वक्त आपके आईटीसी आपने यूज किया और आपके आईटीसी अकाउंट में बैलेंस 6 लाख ही बच गया मार्च का रिटर्न फाइल करने के बाद। मतलब आपने उस 10 लाख में से 4 लाख का क्रेडिट यूज कर लिया। अब 18 अप्रैल को अगर आपने मार्च का रिटर्न फाइल किया था तो ये मानेंगे 18 अप्रैल को आपने 4 लाख रुपए यूज कर लिए, एंड सर नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल से you will have to pay the interest on rupees 4 lakh at the rate of 18% per annum. कब तक का बेटा? जब आप वो 4 लाख रुपए गवर्नमेंट को पे नहीं कर देते हो तब तक का आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा 18% per annum, simple interest number of days के हिसाब से बेटा। क्लियर? <clears throat> समझे मेरी बात? डन। अच्छा, मान लो आपने मार्च महीने का रिटर्न, उसकी ड्यू डेट थी कितनी, 20 तारीख, 20 अप्रैल, आपने रिटर्न फाइल किया था 18 अप्रैल से, 4 लाख का क्रेडिट आपने यूज किया 18 अप्रैल को, तो 19 से इंटरेस्ट लग गया। पर मान लो आपने रिटर्न फाइल किया होता 24 अप्रैल को, ड्यू डेट क्या है बेटा, 20 अप्रैल, और आपने उसमें 4 लाख का क्रेडिट यूज कर लिया रॉन्गली अवेल्ड, तो ऐसे केस में नाउ 4 लाख पे इंटरेस्ट लगेगा, पर कब से? 24 अप्रैल तो आपने रिटर्न एक्चुअली फाइल किया, पर ड्यू डेट कितनी बेटा? 20 अप्रैल, तो मानेंगे ड्यू डेट 20 अप्रैल से को आपने क्रेडिट यूज किया और 21 अप्रैल से क्या लग जाएगा? इंटरेस्ट। मतलब ये हो गया अगर आपने due date of filing return से पहले रिटर्न फाइल कर दिया तो जब रिटर्न फाइल किया उसके नेक्स्ट डे से इंटरेस्ट लगेगा। जैसे 18 अप्रैल था तो 19 अप्रैल से इंटरेस्ट लग गया। पर अगर आपने रिटर्न लेट फाइल किया तो due date of filing return मतलब 20 तारीख, ये मानेंगे due date is the date जब आपने क्रेडिट यूज कर लिया और 21 तारीख से इंटरेस्ट लगेगा, भले आपने रिटर्न का फाइल किया 24 अप्रैल को फाइल किया, उससे फर्क नहीं पड़ता। क्लियर? पक्का? डन। तो ये पॉइंट खत्म होता है। अब तो रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी को अगर यूटिलाइज किया होगा तो ये इंटरेस्ट लगेगा बच्चा, और जिस महीने में यूटिलाइज किया उस महीने की रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट या actual filing of return whichever is earlier से इंटरेस्ट चालू होगा, और जब आप पे करोगे तब तक का इंटरेस्ट लगेगा 18% per annum simple interest number of days के हिसाब से बच्चा। अब एक बड़ा ही सुंदर पॉइंट आता है बेटा <clears throat> कि अगर आपने पेमेंट लेट किया गवर्नमेंट को, बड़ा सुंदर पॉइंट है, इस पे क्वेश्चन भी बनते बेटा। अगर आपने गवर्नमेंट को पेमेंट लेट किया तो लगेगा इंटरेस्ट। ओके, एग्जांपल देता हूं बेटा मैं। अब किस अमाउंट पर इंटरेस्ट लगेगा, that is the question sir. अब यहां पे दे रखा amount on which interest is payable. अच्छा, रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी को यूटिलाइज किया तो जितना आईटीसी आपने यूटिलाइज किया उस पर लग जाएगा इंटरेस्ट, ठीक है, वो कोई बड़ा कंसर्न नहीं, वो तो ऑलरेडी हो गया सर। अब ये सुनना, बिलेटेड पेमेंट ऑफ टैक्स के केस में किस अमाउंट पे लगेगा इंटरेस्ट। जैसे जुलाई महीने की लायबिलिटी थी सर, जुलाई मंथ की लायबिलिटी कितनी थी बेटा? सपोज 15 लाख की लायबिलिटी थी बच्चा। आपके पास आईटीसी अवेलेबल था 8 लाख रुपए का, 7 लाख नेट पेएबल थे। ध्यान से सुनना, ये सेम न्यूमेरिकल मैंने दे रखा है आपको बुक के अंदर, क्वेश्चनर बुक के अंदर देख लेना एक बार इस क्वेश्चन को, ठीक है। जुलाई मंथ की लायबिलिटी थी 15 लाख की, आपके पास आईटीसी था 8 लाख का और आपका नेट पेबल 7 लाख रुपए था। अब जुलाई महीने का due date of filing return था क्या, 20 अगस्त, पर आपने रिटर्न फाइल किया लेट, और रिटर्न मान लो फाइल किया कब, अक्टूबर महीने में जाके, मान लो अक्टूबर में 12 अक्टूबर को आपने रिटर्न फाइल किया, तो ऐसे केस में 21 अगस्त से लेकर 21 अगस्त से लेकर 12 अक्टूबर, 21 अगस्त से लेकर ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर तक का आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा नंबर ऑफ डेज के हिसाब से sir at the rate of 18% per annum. पर किस अमाउंट पर, केवल net tax payable in cash जो था 7 लाख उसी पे आपको इंटरेस्ट पे करना है, पूरे 15 लाख पे टैक्स पे नहीं, इंटरेस्ट पे नहीं करना है, क्योंकि 8 लाख का आपके पास आईटीसी था, net tax payable was rupees 7 lakh, तो उसी पे आपको इंटरेस्ट पे करना है अगर आपने रिटर्न लेट फाइल किया था तो।
क्लियर? सेकंड केस, यही जुलाई महीने का रिटर्न आपने जुलाई में फाइल कर दिया था बेटा, पर उसमें 15 लाख की लायबिलिटी डिस्क्लोज करना रह गया था सर आपसे, कोई बिल पंच करना रह गया सर आपके। अक्टूबर महीने में जाके आपको याद आया कि भाई वो जुलाई के 3-4 बिल जो थे जिसकी लायबिलिटी 15 लाख की आती टैक्स की, वो तो रह गए थे सर। अब जब अक्टूबर महीने का रिटर्न आपने फाइल किया तब आपने वो बिल पंच की लायबिलिटी पे करी गवर्नमेंट को। अब ऐसे केस में आपके पास 15 लाख की लायबिलिटी थी पर 8 लाख का क्रेडिट था और नेट आपने 7 लाख ही पे किया, पर सिंस आप रिटर्न फाइल कर चुके थे जुलाई महीने का और उसमें वो ट्रांजेक्शन आपने डिस्क्लोज नहीं किए, बाद में जाके लायबिलिटी पे करी दूसरे रिटर्न के अंदर आपने, अब ऐसे केस में जो इंटरेस्ट लगेगा वो पूरे 15 लाख पे लगेगा। Gross tax payable, I repeat, gross tax payable 15 lakh जो है उस पे इंटरेस्ट लगेगा, केवल सात लाख, सात लाख पे नहीं लगेगा। ऑल्दो आपने टैक्स जो पेबल इन कैश था वो 7 लाख ही था, पर इंटरेस्ट लगेगा पूरा 15 लाख पर। I repeat, अगर रिटर्न फाइल करने में लेट हो गए तो, तो net tax payable in cash पे इंटरेस्ट लगेगा, पर अगर रिटर्न तो फाइल कर दिया पर उसमें कोई लायबिलिटी पेंडिंग रह गई आपकी डिस्क्लोज करना, जो बाद में आपने रिटर्न में जाके डिस्क्लोज करी, तो ऐसे केस में ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी जो होगी उस पर इंटरेस्ट लगेगा, नेट टैक्स लायबिलिटी में नहीं लगेगा। ये आपका पॉइंट हम पढ़ा, अ, खत्म होता है। अब एक और बात ध्यान रखना बेटा, अगर सेक्शन नंबर 73 और 74 का कोई प्रोसीडिंग चल रहा था और उसकी वजह से डिमांड रेज हुई बेटा, तो, तो हमेशा ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी पे ही इंटरेस्ट लगेगा, वहां पे net tax payable in cash पे नहीं, ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी पे इंटरेस्ट लगेगा बच्चों। क्लियर? डन। भारत माता की जय। सर अब एक सर्कुलर और आया इस चैप्टर के अंदर, वो भी हम पढ़ लेते हैं बच्चों। जैसा अभी अभी हमने पढ़ा कि wrongly availed ITC, wrongly availed ITC जो होगा बच्चा, उसको अगर आपने यूटिलाइज कर लिया तो जिस दिन यूटिलाइज किया उस दिन से लेकर जब आप पे करेंगे तब तक का इंटरेस्ट 18% per annum. Clear? I repeat, wrongly availed ITC पर अगर आपने यूटिलाइज किया तो इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है। अच्छा, आपने आईटी, आईटीसी यूटिलाइज के लिए कैसे पता पड़ेगा? अगर वो आईटीसी अकाउंट का बैलेंस जैसे 10 लाख का रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी था बेटा, अगर जैसे जनवरी महीने में हमारा जो एग्जांपल था वही कंटिन्यू करता हूं, 10 लाख का आपने जनवरी महीने में 10 लाख का आईटीसी रॉन्गली अवेल किया, क्लियर। अगर आपका जुलाई महीने तक, जुलाई महीने में पता पड़ा कि जनवरी महीने में मैंने रॉन्ग आईटीसी लिया, जुलाई महीने तक 10 लाख से आपका आईटीसी अकाउंट का बैलेंस कभी कम हुआ ही नहीं, there is no point of interest, पर कम हो गया तो मान लेंगे आपने आईटीसी यूटिलाइज किया। अब सर क्वेश्चन आया क्या, आपने आईजीएसटी का आईटीसी लिया जनवरी महीने में, कितने का? 10 लाख का। अब आपके पास सी का बैलेंस भी था, आईटीसी का, एसजीएसटी का आईटीसी बैलेंस भी था बेटा, क्लियर। अब जुलाई महीने में पता पड़ा कि साहब वो 10 लाख का जो आईजीएसटी का आईटीसी था वो रॉन्गली अवेल्ड था, पर अब क्या हुआ, आईजीएसटी का आईटीसी आपने और मैंने पढ़ा अभी कि आईजीएसटी का आईटीसी सबसे पहले यूटिलाइज करना है, वो पूरा कंज्यूम हो जाए फिर सी का बैलेंस यूज करना है, फिर एस का बैलेंस यूज करना है। तो सर हमने क्या किया, सर हमारे पास ऑल्दो सीजीएसटी एसजीएसटी का आईटीसी था, क्लियर, और लायबिलिटी भी सी और एस की थी, पर सर वो सी और एस की लायबिलिटी को पे करने के लिए हम पहले आईजीएसटी का आईटीसी काम लेंगे, हमने आईजीएसटी आईटीसी कंज्यूम कर लिया। अब सर हमारे आईजीएसटी अकाउंट में बैलेंस है जीरो और सीजीएसटी और एसजीएसटी का आईटीसी मिला के मान लो पंद्रह लाख रुपए पड़ा है बेटा। अब सर दस लाख का क्रेडिट आईजीएसटी का था, seven point five lakh, five lakh का सीजीएसटी का था, सेवन पॉइंट फाइव लाख का मान लो एसजीएसटी का था। तो सर टोटल क्रेडिट था कितना, seven point five plus seven point five, पंद्रह लाख रुपए सी और एस और दस लाख रुपए आईजीएसटी, टोटल पच्चीस लाख का आईटीसी था जनवरी महीने में आपने, महीने में आपने लिया। अब सर आपने जुलाई महीने में जाके पता पड़ा कि दस लाख का जो आईजीएसटी आईटीसी था वो रॉन्गली अवेल्ड था बेटा। अब आपने आईजीएसटी अकाउंट देखा तो आईजीएसटी का आईटीसी तो पूरा कंज्यूम हो गया था आपका जुलाई से पहले ही पहले ही, पर सीजीएसटी और एसजीएसटी का आईटीसी जो एज it is था वो अभी भी एज it is है, मतलब आपका आईटीसी अकाउंट का बैलेंस आईजीएसटी का तो बैलेंस कम हो गया क्योंकि आईजीएसटी आईटीसी एज पर लो हमको यूज करना था बेटा, पर सी और एस का बैलेंस अब तक यूज नहीं आया बेटा। तो क्या ये मानेंगे कि आपने रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी पहले यूज कर लिया? Answer is no. इस सर्कुलर ने क्लेरिफाई किया कि आईजीएसटी का आईटीसी अगर आपने रॉन्गली अवेल करके उसको यूटिलाइज कर लिया तो वो रॉन्गली अवेल्ड वाला यूज हुआ कि नहीं हुआ, इसको देखने के लिए आपको सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी तीनों का बैलेंस ऐड करके फिर देखना है। अगर तीनों का अकाउंट का बैलेंस ऐड करके अगर दस लाख रुपए से कम गया है तो मानेंगे कि आपने रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी को यूटिलाइज किया, वरना हम ये मानेंगे कि आपने रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी यूज नहीं किया, क्योंकि कानून ने बोला आईजीएसटी आईटीसी पहले यूज करो यार, इसकी वजह से हमारा आईजीएसटी अकाउंट में बैलेंस कम हो गया, पर सी और एस का बैलेंस सफिशिएंट था। तो ऐसे केस में हम ये मानेंगे आपने आईजीएसटी आईटीसी यूज नहीं किया। मतलब इस एग्जांपल में सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी तीनों का मिला के पच्चीस लाख का बैलेंस था बेटा, उसमें से दस लाख वाज रॉन्गली अवेल्ड। अब जुलाई महीने में पता पड़ा कि आईजीएसटी आईटीसी में बैलेंस आपने रॉन्गली अवेल किया था और आईजीएसटी आईटीसी में बैलेंस जीरो भी हो गया, पर सीजीएसटी, एसजीएसटी प्लस आईजीएसटी तीनों मिला के अगर आपका बैलेंस आईटीसी का बैलेंस जुलाई महीने तक दस लाख रुपए से कम नहीं किया तो ये मानेंगे कि आपने रॉन्गली अवेल्ड आईटीसी यूज नहीं किया। Clear, done. Sir same way case number two बोलता है क्या भाई, GST कंपनसेशन सेस। अरे यार भाई GST कंपनसेशन सेस तो अपने आप में अलग टैक्स है यार, इसका क्रेडिट ना सी के लिए मिलता है, ना एसजीएसटी के लिए मिलता है, ना आईजीएसटी के लिए मिलता है। सेम वे सीजीएसटी की लाइब सॉरी कंपनसेशन सेस की लायबिलिटी को पे करने के लिए सेस का क्रेडिट काम आता है बेटा। तो सर अगर कभी आपने रॉन्गली कंपनसेशन सेस का क्रेडिट ले लिया तो उसको कंपनसेशन सेस के बैलेंस से ही चेक करेंगे, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी उसमें देखेंगे ही नहीं, क्योंकि उसको कंपनसेशन सेस को सी, एस और आई में यूज कभी कर ही नहीं सकते बच्चा। क्लियर? देख लीजिए सर यह क्या लिखा है क्लेरिफिकेशन में, <coughs> चलो पहले केस पढ़ लो। Whether the credit of compensation cess available in electronic credit ledger can be taken into account while considering the balance in electronic credit ledger for the purpose of calculation of interest in respect of wrongly availed and utilized IGST, CGST, SGST credit. Sir क्या कंपनसेशन सेस के बैलेंस को भी कंसिडर करना है while calculating interest on CGST, SGST and IGST? Answer is no, because ITC in respect of compensation cess on supply of goods or services can be utilized only towards payment of compensation cess only leviable on goods or services. Clear? इसलिए सी एस और आई की लायबिलिटी की बात आ रही है अगर इंटरेस्ट की, तो उसमें सी एस आई में के लिए आई जी एस टी के आईटीसी को आपने रॉन्गली यूज किया कि नहीं किया उसको देखने के लिए सी एस आई तीनों का बैलेंस ऐड करके फिर देखने का, पर कंपनसेशन सेस उसमें इंक्लूड नहीं करने का। क्लियर? डन। सिंपल सी बात थी। आई होप ये चैप्टर समझ में आया, आई होप ये टॉपिक समझ में आया। चलिए सरकार ये चैप्टर आपके एंड में रिवाइज करिए, उसके बाद हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर। भारत माता की जय। पर सर आई होप सर ये सारे चैप्टर आप आपके एंड पे भी खत्म कर रहे हो। तो सरकार मिलते हैं अगले चैप्टर के अंदर। भारत माता की जय, जय हिंद, जय, अ, भारत। एंड सर जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, लगे रहो एंड पूरी मेहनत करो। All the best.